हे गाइस, नमस्कार, कैसे हैं दोस्तों आप सभी? उम्मीद करते हैं कि आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आज की video का topic बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए video को पूरा अवश्य देखें। काफ़ी गर्भवती महिलाओं के साथ क्या होता है, उन्हें हर पाँच मिनट के अंदर, दस मिनट के अंदर urine आने की समस्या होने लगती है। जरा सा पानी पीती है तो ऐसा ही लगता रहता है कि urine आ रही है, urine आ रही है, और आप अच्छे से सो भी नहीं पाती हैं। तो ऐसा क्यों होता है, इसके कुछ कारण भी जानेंगे। साथ ही आपको ये भी बताया जाएगा कि ज़्यादा urine आना कब खतरे की निशानी होती है, कब आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए, और क्या ये लड़का होने का संकेत होता है urine ज़्यादा आना, या फिर कम आना लड़की होने का संकेत होता है। सब कुछ इस video में आपको विस्तार से समझाया जाएगा। अगर आपको भी ऐसी प्रॉब्लम हो रही है ड्यूरिंग pregnancy urine आने की, बहुत जल्दी जल्दी urine आने की प्रॉब्लम अगर आपको हो रही है तो इस video को पूरा अवश्य देखें, तभी आपको पूरी जानकारी मिल पाएगी। तो चलिए आज की video बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पूरा देखिए। video स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी गुजारिश है, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, पास में घंटी को दबाकर ऑल बटन पर प्रेस कर लें, जिससे कि गाइस हमारी हर आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलती रहे। video पसंद आए तो लाइक अवश्य करें। तो चलिए गाइस video को शुरू करते हैं। दोस्तों होता क्या है, pregnancy का जब तीसरा तिमाही यानी कि pregnancy का थर्ड ट्राइमेस्टर, सातवां, आठवां और नौवां महीना जब आपका स्टार्ट होता है तो आपका बेबी हेड डाउन करने लगता है। जब पूरी तरह से बच्चा हेड डाउन कर लेता है तो ऐसी प्रॉब्लम होना आम बात होती है। आपको बार-बार urine आ सकती है क्योंकि दबाव पड़ता है। बच्चा जब नीचे की तरफ हेड कर लेता है, हेड डाउन कर लेता है, जब नॉर्मल डिलीवरी के चांसेस होते हैं और बच्चे का हेड नीचे आ जाता है पूरी तरह से, तो बहुत ज़्यादा दबाव पड़ता है और प्रेशर पड़ने की वजह से ही आपको ऐसी प्रॉब्लम होने लगती है। लेकिन काफ़ी महिलाओं के साथ बिल्कुल अपोजिट होता है। काफ़ी महिलाओं के साथ क्या होता है, उन्हें शुरुआती महीनों से ही बहुत ज़्यादा urine आने लगती है। देखिए urine आपको कितनी भी आए, लेकिन आपको कब सतर्क होना चाहिए, जब आपकी urine में जलन महसूस होती हो, आपको पल पल पे थोड़ी थोड़ी urine आ रही हो। जैसे आप urine करती हैं तो उसमें बहुत ज़्यादा आपको जलन होती है और एक या दो बूंद आती है बस, उससे ज़्यादा नहीं आती है, तो ऐसे में आपको समझ जाना चाहिए ये urine इन्फेक्शन के संकेत होते हैं। जब भी आपके साथ ऐसी प्रॉब्लम हो तो आपको एक बार डॉक्टर की सलाह ज़रूर लेनी चाहिए, बिल्कुल भी वेट आपको नहीं करना है। अगर आपको खुल के पेशाब आ रही है और जल्दी जल्दी आ रही है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। ऐसा इसलिए भी होता है क्योंकि आपके हार्मोनल चेंजेस बहुत तेज़ी से होते हैं, बॉडी में काफ़ी चेंजेस होते हैं, हार्मोन्स की वजह से ही होते हैं। तो आपको घबराना नहीं है, बस पानी आपको कम से कम ढाई से तीन लीटर पानी आपको रोज़ाना पीना है। पानी आपको नॉर्मल टेम्परेचर का ही पीना है और हो सके तो आप फिल्टर किया हुआ पानी पीजिए तो ज़्यादा अच्छा होगा अगर आपको urine आने की प्रॉब्लम ज़्यादा हो रही है तो, ठीक है। अब फाइनली दोस्तों ये जानते हैं कि क्या ये बेटा होने का संकेत होता है या फिर बेटी होने का।
दोस्तों, आपने काफ़ी बार सुना होगा कि अगर आपको यूरिन ज़्यादा आती है तो ऐसे में बेटा होने के सबसे ज़्यादा चांसेस होते हैं और आपको कम यूरिन आती है तो लड़की होने के चांसेस होते हैं। जबकि दोस्तों, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। यूरिन हमारे हार्मोनल बदलाव के ऊपर भी डिपेंड होती है और बच्चे का हेड जब नीचे आने लगता है तो भी हमें यूरिन आ सकती है और हमारी बॉडी में मतलब यूरिन में इन्फेक्शन होता है तब भी हमें यूरिन आ सकती है, ठीक है। तो यही इसके कारण होते हैं। जब भी आपको ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है, जलन होती है यूरिन में, तो आपको सिर्फ और सिर्फ डॉक्टर की ही सलाह लेनी चाहिए ताकि आगे चलकर आपको प्रॉब्लम ना हो। तो आज का video यही समाप्त करते हैं। अगर video पसंद आए तो प्लीज़ video को लाइक और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट video में किसी और topic पर।